मैंने आपको थ्री का सिखा दिया था ना? ओके, फोर का रूल देखिए भाई साहब, सब ठीक है? ओके, सब तैयार हैं बंधु? हाँ हाँ, पढ़ तो लो। चलिए, फोर का रूल क्या है? लास्ट टू डिजिट नंबर, यदि अंतिम का दो अंक, कौन सा अंक? If the last two digit number is completely divisible by 4. ए भाई साहब, गेम वाले भाई साहब, यहाँ देखिए, बदमाशी है। यदि लास्ट का दो डिजिट यदि चार से कटे, यदि लास्ट का कितना बड़ा भी नंबर हो, कितना बड़ा भी हो, सिर्फ लास्ट का टू डिजिट देखिए। कब देखिए, कहां देखिए? लास्ट का टू डिजिट। यदि लास्ट का टू डिजिट, अंतिम का दो अंक यदि चार से कटता है तो वह संख्या चार से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। यह लास्ट में दो जीरो भी होगा तो भी होगा, लास्ट में दो जीरो होगा तो भी होगा। क्या मतलब? आइए, seven eight six five nine four three eight four eight ऐसे। ए आदि मानव, यहां देखो, लास्ट का दो डिजिट, लास्ट का दो डिजिट यदि चार से कटे या लास्ट में डबल जीरो हो, क्या हो लास्ट में, क्या हो? दो जीरो हो, या लास्ट का जो भी दो नंबर बने, जो भी नंबर लास्ट का बनेगा, यदि वो चार से कटता है तो ये जान लो कि पूरी संख्या फोर से कंप्लीटली डिविजिबल होगी। सभी संख्या को पता करने का, भाग लगाने की जरूरत नहीं है, हम सिर्फ और सिर्फ लास्ट का दो डिजिट देखेंगे, ठीक है ना। यदि लास्ट का दो डिजिट फोर से डिविजिबल है, चार से कटता है, तो हम देखते ही बोल देंगे the number is completely divisible by four, वो संख्या चार से पूर्णतः विभाजित होगा। पगलाइएगा नहीं, पढ़ने समय आराम से, बिल्कुल भाई साहब। तो हम फोर के लिए क्या देखते हैं? लास्ट का दो डिजिट। फोर के लिए क्या देखते हैं? लास्ट का दो डिजिट। ये फोर फोर्टी एट लिखा है तो चार से कटता है, तो ये पूरी संख्या तुम भाग देख देख लो, चार से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। या लास्ट में दो जीरो भी होगा ना तो भी कटेगा। क्या होगा?
तो यस, इसमें डिविजिबल रूल यही कहता है कि लास्ट का दो अंक चार के लिए क्या होता है? लास्ट का दो अंक। लास्ट का दो अंक चार से कटता है तो पूरी संख्या चार से कंप्लीटली डिविजिबल होगी। हाँ या ना? हाँ वेरी गुड अब सुनिए मेरे बात, ध्यान सुनिएगा। ये तो चार का रूल हो गया। अच्छा इसी में स्टार का क्वेश्चन आ जाएगा, इसी में रिमाइंडर का भी क्वेश्चन आएगा। यदि रिमाइंडर पूछे कि इसमें भाग दो, चार से भाग दो, रिमाइंडर क्या आएगा, तो पूरी संख्या को डिवाइड करने की ज़रूरत, हम लास्ट का दो अंक को ही भाग देंगे। यदि लास्ट का दो अंक चार से कट गया तो बोलेंगे रिमाइंडर ज़ीरो, और नहीं कटा तो जो रिमाइंडर आए वही आंसर बोलेंगे। समझ में आ रहा है ना? तो फोर का रूल है कि रिमाइंडर पूछे तो लास्ट के दो अंक को ही भाग दो, डिविजल पूछे तो भी लास्ट को भाग दो, लास्ट का दो अंक, रिमाइंडर पूछे तो भी लास्ट का दो अंक को ही भाग दो। क्या आप सभी मेरे बात को समझ पा रहे हैं? बिल्कुल समझ पा रहे होंगे, है ना? और इसमें स्टार का क्वेश्चन आ जाए जिसमें लिखा है फाइव सिक्स सेवन नाइन कुछ भी एट सिक्स स्टार लिख देता हूँ यहाँ पर, स्टार यहाँ लिख दिया टू लिख दिया। अब कहा कि ये नंबर जो है, जो भी नंबर लिखा है, ये नंबर फोर से कंप्लीटली डिविजिबल है। The given number is completely divisible by four. ये संख्या चार से पूर्णतः विभाजित है। यदि चार से कंप्लीटली डिविजिबल है तो स्टार के प्लेस पे क्या होगा? तो हम पूरी संख्या को नहीं चेक करेंगे, हम क्या चेक करेंगे? लास्ट का टू डिजिट। तो लास्ट का टू डिजिट जो है यही तो है, इसको चार से भाग देंगे। चार से भाग देंगे, चार तीन बारह। यदि स्टार के प्लेस पे वन हो तो भी हो जाएगा, हाँ या ना? फोर्थ या ट्वेल्व, यदि यहाँ वन लिख दें तो भी हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना? या तो चार का ट्वेल्व पढ़ते रहो, बत्तीस, थर्टी टू, हाँ या ना? अरे थर्टी टू रहेगा था ना, यहाँ दो लिखा है फिर भी कट जाएगा चार से। फिफ्टी टू रहेगा तो भी कट जाएगा, सेवेंटी टू रहेगा तो भी कट जाएगा, नाइन्टी टू रहेगा, अब नहीं रहेगा, है ना? तो समझ में आया भाई बंधु, लास्ट का दो डिजिट देखना है, ठीक है ना? तो अब जो स्टार लगा देगा तो हम बता देंगे स्टार है तो क्या क्या होगा, यस और नो। क्या आप मेरे बात समझ रहे हैं? किसी को दिक्कत तकलीफ है? कोई दिक्कत भाई साहब है क्या?
पाड़ा? <laughs> क्या हो रहा है? अच्छा ठीक है, हिलाते हैं तो काड़ा अभी हम को। ये समझ में आया कि नहीं आया? अभी मिनिमम कहेगा, मैक्सिमम कहा और ना कुछ कहा, तो जो ऑप्शन होगा उसके अकॉर्डिंग मारेंगे कि ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है। आप सभी समझ पा रहे हैं? मतलब हमको पूरे संख्या को भाग नहीं देना है, हमको सिर्फ और सिर्फ लास्ट का टू डिजिट को भाग देना है, ठीक है ना। लास्ट का टू डिजिट जो होगा उस टेबल में, है ना, उसके अकॉर्डिंग सेट करना है कि ऑप्शन से क्या वैल्यू पुट करें जिससे क्यों चार से कट जाए। पूरी संख्या नहीं, सिर्फ लास्ट का टू डिजिट। समझ में आया? यदि सपोज करिए कि यदि ये क्वेश्चन होता, ऐसे लिखा होता, बोला सिक्स और स्टार है, बोला कि भैया ये बताइए कि ये नंबर जो है फोर से डिविजिबल है, चार से पूरा पूरा कटेगा, तो स्टार के प्लेस पे क्या होगा? भाई साहब कोई उसको फोन नहीं देगा। ए भाई साहब इधर देखो, इसके घर वाले इसको फोन नहीं दे रखे हैं, वो छोटा वाला दे रखे हैं, कीपैड वाला। और इस क्लास में सबसे मांग मांग के गेम खेलते रहता, बहुत बड़ा गेम प्रेमी है ये लड़का। यहां देखो, अब इसके पापा से एक दिन बात करना पड़ेगा। चलो यहां देखो, ये बच्चा लोग गेम के पीछे पागल हो गया। देखो सब लोग तैयार हैं, ठीक है ना। ये है स्टार लगाया हुआ, बोला कि ये नंबर फोर से डिविजिबल है, तो स्टार के प्लेस पे क्या होगा? तो भैया अब देखेंगे ऑप्शन उसके अकॉर्डिंग। यदि यहां पर चार से भाग दें तो जीरो से भी साठ आ जाता है, चार लिख दें चौसठ आ जाता है, आठ लिख देंगे तो भी कट जाता है। जैसा ऑप्शन होगा उसके अकॉर्डिंग हम डिसाइड करेंगे। समझ में आया? कोई तकलीफ? तो स्टार दे के पूछे तो बता देंगे, डिविजिबल रूल पूछे कटता है कि नहीं कटता है तो बता देंगे, रिमाइंडर पूछेगा तो बता देंगे, लास्ट का सिर्फ दो अंक काटेंगे। हाँ या ना? चलें आगे। अरे चलने दो, कहां तक हो गया था? फाइव वन एट हो गया था क्या लास्ट तक ना? बोलिए बोलिए बोलिए। ये नंबर फोर से डिविजिबल है तो स्टार के प्लेस पे क्या होगा और क्या होगा?
मिनिमम पूछा है तो मिनिमम क्या होगा भाई साहब? पक्का सच्चे मुच्ची भगवान आपको भला करे। चलिए, क्या हो रहा है? कोई दिक्कत तो नहीं ना? आ? चलिए, तो ये हो गया फाइव और स्टार। अब इसको भाग देना चार से, तो चार से भाग देंगे तो बावन, यही ना, तेरह चौके बावन। या आराम आराम से ऐसे भाग लगा सकते हो, आराम आराम से ऐसे, चार एकम चार स्टार, चार तिई चार चौके, तो या तो यहां पर दो होगा या तो यहां पर छह होगा। भाई साहब, भाई जी आप समझें, जब पूछते हैं तो यहां यहां करते हो, तुम बहुत बात करते हो। चार का रूल है, लास्ट का दो अंक काटेंगे। कहां काटेंगे? दो अंक। तो लास्ट का दो अंक क्या है? पांच और स्टार, पांच स्टार लिख दिया, ठीक। अब चार से भाग लगाओ, चार एकम चार, रिमाइंडर कितना आ गया? वन। फिर स्टार उतार दिया, फिर लगाएंगे चार से। अब कितने के टेबल लगाएंगे कि यहां पर ऐसे एक आए, यहां कुछ आए, तो चार के टेबल में चार तीन बारह या चार चौका सोलह, यही ना था, बारह या तो सोलह। तो या तो यहां पर दो होगा या तो यहां पर छह होगा। मिनिमम पूछा है तो दो होगा। यस और ना? ए भाई साहब चले आया जी, भाई जी, ए भाई जी बताइए ना, मैक्सिमम पूछा है, मैक्सिमम पूछा है, आया। ये नंबर फोर से डिविजिबल है, किससे डिविजिबल है? तो भैया या तो बारह लिख दो तो भी होगा, है ना, बत्तीस लिख दो तभी होगा, बावन लिख दो तो भी होगा, बहत्तर लिख दो तो भी होगा, नाइन्टी टू लिखो तो भी होगा। लेकिन हमसे पूछा क्या है? हमसे मैक्सिमम पूछा। क्या पूछा? मैक्सिमम। तो बड़ा से बड़ा स्टार के प्लेस में क्या होगा? नौ होगा। आंसर नाइन। वाह भाई साहब, क्या आपको तकलीफ है? भाई साहब किसी तकलीफ है? भैया जी आया? समझ क्यों नहीं यार? चार का रूल है, लास्ट का दो अंक कटना चाहिए। तो लास्ट का दो अंक का स्टार और दो लिखा है, तो अब चार का टेबल पढ़ो जिसमें लास्ट में दो आए, पढ़ो। चार तीन बारह, तो वहां पर एक होगा। चार चौक, हाँ, फिर और चार पढ़ो, चार टेबल और चार आठ बत्तीस, बत्तीस लास्ट में दो है ना तो तीन होगा। और तेरह चौके बावन, तेरह होगा, तो बावन मतलब फाइव होगा। और और चार का टेबल देखो, जिसके लास्ट में दो हो। आया? अठारह चौक बहत्तर हुआ, उन्नीस, और आप पढ़ो। और तेईस चौके बानवे, होता है ना? तो ऐसे ही आ रहा है ना सब में, टेबल याद रहेगा तब ना, तेईस चौके बानवे, होता है ना? तो नाइन नाइन्टी टू, बानवे नाइन्टी टू तो नाइन होगा मैक्सिमम, उससे ऊपर हो ही नहीं सकता। तो टेबल याद कौन रखेगा? पड़ोसी। चलो भाई साहब, चुप रहो। किसी को तकलीफ़? रिमाइंडर क्या बताओ जल्दी फटाफट। रिमाइंडर क्या है? भाग दो चार से रिमाइंडर क्या है? बोलो बोलो क्या है? आ गया? सिंपल सी बात है कि चार का रूल है, लास्ट का दो अंक भाग देंगे। भाई साहब सुनिएगा, चार का रूल लास्ट का दो अंक भाग देंगे, मालूम? लास्ट का दो अंक भाग अठारह चौक बहत्तर, क्या लिखेंगे? बहत्तर तो क्या बच गया? तीन। हो गया आंसर। रिमाइंडर, पूरे को भाग नहीं दे भाई साहब, पूरे को भाग नहीं देना है, लेट कर दिया आने में। देखो तो आंसर क्या हो गया? तीन हो गया। समझ में आया? <clears throat> आया जी? आना चाहिए था। ये तो एक दो लिख, काउंटिंग लिखा, एक दो तीन चार पांच छह पंद्रह। ए भाई साहब आंसर क्या है? लास्ट का दो अंक किसको भाग देंगे? लास्ट का दो अंक क्या है? पंद्रह। पंद्रह को चार से भाग दो, चार तीन बारह तीन। समझे भाई जी? ये भाई जी, अरे वाह कमाल कर दिए, वाह भाई साहब वाह। समझ में आया सबको? लास्ट का दो अंक को ही भाग देना रिमाइंडर के लिए, ठीक है ना? चलें आगे। उस तरीके ये का है इतना बड़ा क्वेश्चन, एक दो तीन चार सेवेंटी सेवन तक लिख दिया, एक दो तीन चार पांच छह बहत्तर सेवेंटी सेवन तक लिख दिया। क्या आंसर है? क्या आंसर है? बोलो बोलो क्या है? तो हम क्या करेंगे, हमको दिमाग नहीं लगाने आता, बस लास्ट अंक को चार से भाग दे दो, लास्ट दो अंक को, है ना। उन्नीस सौ छिहत्तर होता है, और उतना ना याद हो धीरे धीरे लगाओ, धीरे धीरे चार एकम और लगाओ नौ चौके, बचे गया। आंसर एक, यस नो। तो हमें इतना बड़ा नंबर दे डरना नहीं है, हमको सिर्फ लास्ट का दो अंक को ही भाग देना है। यस और नो में उत्तर दीजिए। समझ में आया भैया जी? आया पक्का? सच्ची मुच्ची ना? <clears throat> तीन से कहां से आ गया? टप गया। अच्छा, खिचड़ी पका दिया ये तो। तीन का सिखा दिए थे ना। तीन का रूल क्या है? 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 जोड़िए फटाफट सबको 99 तक, फास्ट, जल्दी जल्दी फटाफट, जल्दी जल्दी फटाफट फटाफट। याद आ रहा सबको? बहुत अच्छा। आ गया। जो नहीं पढ़े उनको दिक्कत हो रहा होगा, नहीं पीछे क्लास नहीं किए हैं, ये नहीं किए, नहीं किए ना कल? हाँ, तो अभी आप पढ़े नहीं है ना, कल भी नहीं क्लास किए हैं, कल तो करना चाहिए, कल शुरू किए थे ये, कोई बात नहीं। थोड़ी बहुत समझ, तीन का रूल सिखाया था कि डिजिट का सम करते हैं, कल सिखाया था, पीछे का बैकअप क्लास अब ले लीजिए चाहे तो, ठीक है ना। बस ये खत्म होने वाला है, सात आठ दिन में खत्म हो जाएगा, नेक्स्ट वीक में खत्म हो जाएगा नंबर सिस्टम पूरा। आइए फिर देखते हैं, थ्री का रूल क्या था? डिजिट का सम, डिजिट का, तो ये नेचुरल नंबर है, एक दो तीन चार पांच क्या है? नेचुरल नंबर। नेचुरल नंबर का सम क्या होता है? N into n plus one by, तो हम 99 तक का सम निकालेंगे, तो 99 इंटू और डिवाइड बाई, तो कितना आ गया? 9950, यही ना। <clears throat> अब ऐसे देखो, सुनो सुनो सुनो, ऐसे करो, ये तीन से कट गया तो जीरो इंटू कुछ भी जीरो आंसर। नहीं समझ में आई बात है? अरे समझा करो, 99 into fifty, n into n plus one by two होता है ना, तो 99 इंटू फिफ्टी, तो 99 तो थ्री से कट ही रहा है ना, तो डायरेक्ट काट दो ना, 99 तैतीस ते निन्यानवे, तो यहां से रिमाइंडर जीरो, और जीरो इंटू कुछ भी आएगा ना तो क्या हो जाएगा? जीरो हो जाएगा। समझ में आया? ये हम कल सिखाए थे, जो कल नहीं आए थे उनको तकलीफ, उनको यहां से समझ में आएगा। चार का निकालो, वो एक बीच में टपक गया था है ना फालतू में। बोलिए भाई, एक दो तीन चार पांच दो सौ तक है। भाई सौ जीरो नहीं, खाली जीरो। भाई साहब जीरो क्यों है? देखो क्या आ गया सबका। चार का रूल क्या है? लास्ट का। चार का रूल क्या है? लास्ट का। तो लास्ट में दो जीरो है, चार से भाग देंगे तो पूरे जीरो। लगा दिखाऊं जीरो से, जीरो फोर जा जीरो, घटा दिया तो ज़ीरो। अरे नहीं समझे, समझ गया ना, लग जाएगा ना, ज़ीरो ज़ीरो में लगाएँगे अच्छा तो ज़ीरो ही रिमाइंडर आएगा ना, ठीक है ना। समझ में आ रहा सबको? बहुत अच्छा बच्चा लोग, आप लोग कमाल कर दिए। तो ऐसा ऐसा कितना बड़ा भी लिखा रहे, आप पूरे नंबर को भाग मत दीजिएगा। किसको भाग दीजिएगा? लास्ट का दो अंक। इना के पूरे नंबर को भाग देना शुरू कर दिया तो भाग जाओगे एग्ज़ाम छोड़ के फिर, नहीं तो ठीक है ना। लास्ट का सिर्फ़ दो डिजिट। चार का रूल क्या है? लास्ट का दो डिजिट। यस और नो? चले आगे। अरे ये तीन वाला फिर दे दिया, तीन तो बना लेंगे ना, तीन को छोड़ दीजिए। आइए पाँच का सीखते हैं। तो मैंने एक दो तो दो तीन तो सिखा दिया था, आज चार का सिखाया। आइए पाँच का सीखते हैं। किसका? पाँच का रूल, ठीक है ना। पाँच का रूल है कि लास्ट में ज़ीरो या पाँच हो, बस, है ना। कितना बड़ा भी नंबर लिखा हो, कितना बड़ा भी नंबर लिखा हो, कुछ भी लिखा हो, बस लास्ट का डिजिट या तो ज़ीरो हो या पाँच हो। समझ में आया? फाइव का रूल क्या है मेरे भाई बंधु? लास्ट में ज़ीरो हो या तो फाइव हो। यस और नो? लास्ट में ज़ीरो हो या फाइव हो। लास्ट में क्या हो? ज़ीरो हो या फाइव हो। ठीक है, याद रहेगा। फाइव का रूल क्या है? लास्ट में ज़ीरो हो या क्या हो? फाइव हो। ठीक है ना। तो इसमें भैया पूछे उछेगा नहीं क्वेश्चन, ठीक है ना। पूछेगा क्या लास्ट में ज़ीरो हो या तो फाइव हो, यही ना हो सकता। स्टार लगाएगा तो पूछ ही नहीं सक, पूछेगा ही नहीं। लास्ट में ज़ीरो हो या तो फाइव होगा, यही ना होगा। रिमाइंडर पूछेगा तो लास्ट का अंक को भाग दो। सपोज करो फोर फाइव सिक्स या सेवन लिखा है, अब कहा इसको पाँच से भाग दो, कितना रिमाइंडर आएगा? तो आप सिर्फ़ एक अंक को ही भाग दो, लास्ट वाला अंक को। सात को पाँच से भाग दो, दो रिमाइंडर है ना। सेवन को फाइव से डिवाइड करो, कितना रिमाइंडर आएगा? तो हो गया दो। अब भाग दे के देख लो, दो ही रिमाइंडर आएगा, ठीक है ना। तो पाँच का रूल क्या है? लास्ट में ज़ीरो या पाँच हो। रिमाइंडर पूछे तो भैया लास्ट के अंक को पाँच से भाग दे दो, जितना आएगा वही रिमाइंडर। यस और नो? समझ में आ रहा सबको? कोई दिक्कत तो नहीं? बहुत अच्छा। <clears throat> अब ये कोई क्वेश्चन है, ये पूछे उछेगा नहीं एग्जाम में, ऐसी फालतू दे दिया हूं। फाइव से कंप्लीटली डिविजिबल है तो स्टार के प्लेस पे क्या होगा? ऑप्शन देख लेना, या तो जीरो होगा या तो पांच होगा, ठीक है ना? या तो यहां पर जीरो होगा या पांच होगा, यही दोनों में से कोई एक नंबर होगा। समझ में आया? समझ में आ रहा भाई साहब ना? फाइव का रूल क्या है? लास्ट में जीरो या तो फाइव होगा। यस और नो? तो चलें आगे, अनुमति है। क्या पूछ रहा है इसमें? तुम जागते रहते हो या सोते रहते हो? पांच का रूल, पांच का रूल क्या है बताइए? तो हो गया आंसर, तो जीरो हो गया तो पांच, वही तो लिखा हूं मैं। या तो यहां पर जीरो लिखो या तो यहां पांच लिखो, ऑप्शन देख लेना जो लिखा रहेगा, ठीक है ना? पूरा नहीं चेक करना है, सिर्फ इकाई अंक, ठीक है, पक्का ना? चलिए आइए सिक्स का रूल देखते हैं। देवी सज्जनों, फाइव में कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा, ठीक है ना? बकवास से फाइव का रूल है ना, जीरो या तो पांच देखना होता है, ठीक। आइए सिक्स का रूल देखते हैं। बच्चों ध्यान सुनिएगा प्लीज, सब लोग तैयार हैं? चला जाए। सिक्स का रूल, कौन संख्या जो है जो छह से कटेगा ये चेक करना है, ठीक है ना? सिक्स जो है दो संख्याओं से मिलकर बना है। सिक्स जो है वो टू नंबर्स के कॉम्बिनेशन से, दो नंबर के प्रोडक्ट से बना होता है ना? टू एंड थ्री। सिक्स किससे किससे मिलकर बना है? टू एंड थ्री, दो और तीन से मिलकर बना है ना जी। समझ आ रहा ना? क्या हुआ? तो जो नंबर दो से और तीन से डिविजिबल हो, जो नंबर दो से और तीन से डिविजिबल हो, बोथ दोनों से, ठीक है ना, टू एंड थ्री बोथ, दो और तीन दोनों से डिविजिबल हो, वह नंबर छह से डिविजिबल होगा। समझ में आ रहा ना? सिक्स का रूल क्या है? दो से देखेंगे और तीन से देखेंगे। किससे किससे देखेंगे? दो से और तीन से। तो पहले किसे देखेंगे, दो या तीन? क्योंकि दो का नियम सिर्फ देखो, कल सिखाया था ना, दो का नियम क्या है? लास्ट में जीरो या इवन नंबर हो। दो का रूल क्या है? दो का रूल क्या सिखाया था? लास्ट में जीरो या इवन, या तो लास्ट में जीरो हो या तो दो चार छह आठ सम संख्या इवन नंबर, यही सिखाया था ना। तो लास्ट में जीरो हो या तो इवन नंबर हो, ठीक है ना। तो दो का नियम सरल है, देखना होता है लास्ट में है क्या, जीरो है या इवन, है ना। दो का नियम समझ आ रहा है?
और तीन का नियम क्या सिखाए थे? अंकों को जोड़ो, डिजिट का सम करो, डिजिट का, ये था तीन का नियम, है ना? दो का नियम लास्ट में ज़ीरो या इवन हो, और थ्री का नियम लास्ट में जितने अंक दे सबको जोड़ेंगे, सब क्या करेंगे? जोड़ेंगे, ठीक है ना? तो जो दोनों से कटेगा, टू एंड थ्री बोथ दोनों से कटेगा, वह नंबर सिक्स से कटेगा। समझ में आया सबको? कोई दिक्कत तकलीफ़ नहीं। आइए देखते हैं क्वेश्चन को, कैसे क्वेश्चन आएँगे एग्ज़ाम में। अब यहाँ पर भ्रांसी नहीं भाई साहब, ये दिया है five four six seven five three eight star. कहा कि ये नंबर सिक्स से कंप्लीटली डिविजिबल है। क्या है ये? सिक्स से कंप्लीटली डिविजिबल है। तो स्टार के प्लेस पे क्या होगा? तो सुनिए भाई साहब, सुनिए, यहाँ देखिए, सिक्स का नियम है कि जो दो से और तीन से दोनों से कटे। तीन का नियम क्या है? छह का नियम क्या है? सिक्स का रूल क्या है? जो टू से और थ्री दोनों से कटे, दो और तीन दोनों से कटे, यही नियम है ना। तो यहाँ तीन का लगाइए पहले, ठीक है ना। तीन का नियम क्या है? अंकों को जोड़ो, अंकों को, तो पाँच चार नौ, तीन से कट गया, छह तीन से कट गया, सात पाँच बारह, तीन से कट गया, तीन तीन से कट गया। अब सुनो, आठ, अब बोलना मत अभी रुक जाओ, आठ और एक नौ, तीन से कट गया, लेकिन ये दो से नहीं कटेगा। नहीं समझ आई बात? क्योंकि सिक्स के रूल है कि दो और तीन दोनों से करना चाहिए, तो तीन से तो कट जाएगा, ये तीन तो कट गया था, आठ एक नौ, आठ एक नौ, तीन से तो कट गया, तीन से, लेकिन एक रहने से लास्ट में एक है तो दो से नहीं कटेगा, तो ये नहीं लिखेंगे। समझ में आया? अगला देखिए क्या होगा, आठ चार बारह, आठ चार तीन से कट गया, और लास्ट में क्या है? इवन नंबर भी हो गया। समझ में आ रहा ना? हमें लास्ट में इवन नंबर भी चाहिए और जोड़ने पर तीन से कटना भी चाहिए। सिखाए थे ना रूल, तीन से कटना भी चाहिए। तीन का नियम है अंकों को जोड़ो, तीन का नियम क्या है? अंकों को जोड़ो, ठीक है ना। तो तीन का नियम हो गया अंकों को जोड़ो, तो जोड़ लिया भैया, तो यहाँ पर आठ एक नौ, तीन से कट रहा था, लेकिन ये वन जो है इवन नंबर नहीं था, इसलिए इसको हम छोड़ दिए, इसको नहीं लिखेंगे। फिर हम देखा कि अगला क्या होगा, चार आठ चार बारह, है ना, तो ये कट रहा है।
और हमसे मिनिमम पूछा ना, मिनिमम तो यही हो सकता है। समझ में आ रहा ना? आगे तो अब नंबर आएगा आठ सात पंद्रह, लेकिन फिर वो कटेगा नहीं, है ना? समझ में आया सबको? तो क्या लिखेंगे आंसर इसका? फोर लिखेंगे। सिक्स का नियम समझ में आया कि तीन से भी काट कर देखेंगे और लास्ट में इवेन नंबर ज़ीरो या तो इवेन हो, ठीक है ना? तो इसीलिए वहाँ पर चार लिखे। वन भी आया था लेकिन वन नहीं लिखे। क्यों नहीं लिखे? क्योंकि वन होने से ऑड हो जाएगा, है ना? फिर दो से नहीं कटेगा, इसीलिए हमने वन छोड़ के चार लिखा। समझ में आया? आठ चार बारह कट रहा था। समझ में आ रहा ना? कोई दिक्कत तो नहीं? चले बच्चा लोग। ओह, एक और दे दी, सेम ही है क्या? देखो तो अलग है। बनाइए please fast. Seven eight nine six five four eight star. ये नंबर सिक्स से डिविजिबल है, ये नंबर सिक्स से डिविजिबल है, ठीक है ना? सिक्स से डिविजिबल है कंप्लीटली, छह से पूर्णता विभाजित है, यस और नो? तो स्टार के प्लेस पे क्या होगा? <clears throat> बोलो बच्चा लोग, आएगा? क्या सबने बनाया? स्टार के प्लेस पे क्या होगा भाई लोग? देखिए देखिए हाँ प्लीज। सिक्स का नियम है दो और तीन दोनों से कटे, दो और तीन तो तीन का चेक करें, आठ सात पंद्रह, तीन से कट गया, नाइन कट गया, छह तीन से कट गया, पांच चार नौ तीन से कट गया, कट गया ना? तीन से काटने के लिए आठ एक नौ, एक भी रहेगा तो आठ एक नौ, तीन से कट जाएगा, लेकिन ये लास्ट में ऑड आ गया तो ये दो से नहीं कटेगा, तो इसलिए ये नहीं लेंगे, ठीक? आठ चार, तो ये इवेंट भी होता है, ये चार आंसर बोलिए, क्या आंसर बोलेंगे? चार। समझ में आया? इसका भी आंसर चार ही हुआ। किसी को दिक्कत, किसी को तकलीफ, तो चले आगे, चले ना? ओके, तो ये था नर्सरी क्लास का। अच्छा, अधिकतम भी कहेगा तो भी वही होगा, क्योंकि आगे हम आठ के साथ क्या लिखेंगे? सात, तो ये तीन दो से कटेगा नहीं, है ना? और कोई होगा क्या? ठीक है ना? तो मैक्सिमम भी चार ही होगा, ठीक है? चले, किसका नियम है? और लिखा ही नहीं है। आइए सिक्स तक समझ में आ गया ना? सेवन का रूल देखिए। सेवन का रूल देखते हैं। सब तैयार हैं? सेवन का फ़र्स्ट रूल देखा जाए। बच्चा लोग ध्यान सुनिएगा। सेवन का पहला नियम। सब लोग तैयार हैं? सेवन का फ़र्स्ट रूल देखते हैं। कहा कि जब कोई डिजिट, जब कोई डिजिट, भाई साहब ध्यान सुनिएगा, पढ़िए ध्यान से इधर। जब कोई सिंगल डिजिट, जब कोई अंक, ठीक है ना, कोई एक अंक छह बार रिपीट हो, सिक्स टाइम्स रिपीट हो, ध्यान सुनिएगा, कोई अंक कितने बार रिपीट हो? छह बार रिपीट हो। कुछ भी लिखा हो, जैसे लिख दिया five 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 five, कितने बार? छह बार। कुछ भी eight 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 eight. हाँ वेरी गुड, अच्छा बोलते हैं। हाँ देखिए ध्यान से फटाफट, अधिकारी बनना है ना, अधिकारी वाला काम करिए। देखिए तो हमने कहा कि कोई भी डिजिट, कोई भी डिजिट अगर सिक्स टाइम्स रिपीट हो, कोई भी डिजिट छह बार दोहराई जाए, कितने बार? कोई भी डिजिट, कुछ भी लिखो, सेवन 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 सात बार, छह बार, कुछ भी लिख दिया, two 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 two, है ना, छह बार, सिक्स टाइम्स, कितने बार होना चाहिए? अरे छह बार लिखा जाए तो वह संख्या तीन से, सात से, ग्यारह से, तेरह से, सैंतीस से और एक हजार एक से पूर्णतः विभाजित होगा। यदि कोई नंबर, कोई संख्या, ध्यान सुनिएगा, कोई भी नंबर यदि सिक्स टाइम्स रिपीट हो, कोई भी नंबर हो सकता है, कोई भी डिजिट या नंबर जो बोलिए आप, ठीक है ना, single single digit, single single number, ठीक है ना, छह बार रिपीट हो, कितने बार रिपीट हो? छह बार रिपीट हो, ठीक है ना, तो वह संख्या किससे किससे कटेगा? तीन से, सात से, ग्यारह से, तेरह से, सैंतीस से और एक हजार एक से, इन सभी संख्याओं से विभाजित होगा। याद रहेगा पक्का ना? बहुत अच्छा, ठीक। अब आगे तो बहुत सारी संख्याएँ बन सकती हैं, बहुत सारे, कैसे देखिए दिखाता हूं।
जो तीन से कटता और सात से कटता है, वो तो इक्कीस से भी कट सकता है। तो आगे जोड़ने के हम कई नंबर बना सकते हैं ना, इसे कॉम्बिनेशन करके तीन और सात से कटता है, सत्ताईस से इक्कीस से कटेगा। तीन से कटता है, ग्यारह से कटता है, वो तैतीस से भी कटेगा। तीन से कटता है, तेरह से कटता है तो थर्टी नाइन से भी कटेगा। आप समझ रहे हैं ना? कुछ भी सात से कटता है, तेरह से कटता है, सात से कटता है, ग्यारह से कटता है, तो कई कॉम्बिनेशन करके बहुत सारे नंबर फॉर्मेट हो सकते हैं। लेकिन जो आपको जो फंडामेंटल जो याद करना है वो ये नंबर याद करना है, ठीक है ना? ये मेन है ओरिजिन इसका सभी नंबर का, ठीक है ना? ये तो आपको याद रखना है, समझ में आ रहा है ना? यदि कोई सिंगल डिजिट छह बार दोहराई जाए, इसमें कई नियम सिखाएँगे सेवन का, जिसमें पहला नियम है कि एक डिजिट सिंगल डिजिट छह बार रिपीट हो, ठीक है? तो वह इतने सारे संख्याओं से विभाजित होगा, यस और नो? समझ में आया? चलें आगे। ओके, इस पर पहले कुछ बातें हमसे करते हैं, उसके बाद हम चलेंगे, एक और बातें बताएँगे इस पर हम। जैसे लिखा हुआ है, अभी रुकना, ये गलत है, ये यहाँ से होगा, लेकिन ये बना दिया है सब उल्टा सीधा। देखिए इसमें हम एक ऑप्शन और जोड़ते हैं, चलिए ठीक है, अभी फिलहाल आप बनाइए। इसमें लिखा है सिक्स सिक्स सिक्स, कितने बार लिखा है? सही है, सही है, कोई दिक्कत नहीं है। कहा ये six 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 given number is completely divisible by, दिया गया संख्या किससे डिविजिबल है? क्वेश्चन पढ़े, ये नंबर किससे कटेगा बताइए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, है ना? पूछा हो एग्जाम में क्वेश्चन ऐसा बच्चा वाला है, ये नंबर किससे कटेगा बोलो। बच्चा क्या करेगा? सात मार देगा। सात इसलिए मार देगा कि सारे बुक्स में सात ही का नियम लिखा हुआ है। वो तो मैंने इकट्ठा लिखा दिया आपको, ग्यारह सत्रह सब लिखा दिया तब ना, लेकिन सात के नियम में यही लिखा है कि सात का नियम जो है सिक्स टाइम्स रिपीट होगा तो सात से कटेगा। बच्चा सात कर मार के खुश हो जाएगा, मालूम चलेगा गलत। लेकिन मैंने सिखाया कि सबसे कटता है। लेकिन सुनिए, आप यदि सेवन लगाएँगे तो ग्यारह में क्या बुराई है? ग्यारह से तो कटेगा ना। ग्यारह लगाएँगे तो तेरह से क्या दुश्मनी है आपको? इससे भी कटेगा। और तेरह लगाएँगे तो एक हजार कौन सा जुल्म कर रखा है? एक हजार एक, वो भी तो हो सकता है। बहुत दुख हुआ।
अब इसी में से कोई आंसर लगाना है। अब पूछा है एग्ज़ाम में तो आंसर वही लगाएँगे जो लॉजिकली मतलब कुछ ना कुछ लॉजिक हो उसके अंदर और लॉजिकली सही होना चाहिए। प्रूव करना होगा कि कैसे सही है। कोई एक तो मारना ही है, और तो कोई है ही नहीं, चार ही ऑप्शन है। ऐसे तो इसका आंसर ऑल ऑफ़ this होना चाहिए था। सबसे सबसे करता है, सात से भी, ग्यारह से भी, तेरह से भी, एक हज़ार एक से भी। लेकिन ऑल ऑफ़ this तो है नहीं, इन चार में से चूज़ करना है। तो इसका आंसर जो है एक हज़ार एक मारेंगे। पूछो का है? क्योंकि एक हज़ार एक जो है सात गुने ग्यारह गुने तेरह को मल्टीप्लाई करें तो एक हज़ार एक आता है। दिमाग लगा दिया। एक हज़ार एक जो है वो सात गुने ग्यारह गुने तेरह का प्रोडक्ट है। गुना करके देख लो इससे, ठीक है ना? चुप रहो। सात गुने ग्यारह गुने तेरह, इन तीनों को मल्टीप्लाई करें तो एक हज़ार एक आएगा। देखिए भाई साहब, लॉजिकली जो स्ट्रांग हो उसी को ना मारेंगे। तो भैया ये जो है इसके अंदर में सात भी है, ग्यारह भी है और तेरह भी है। तो इसका मतलब ये है कि जब ये जिससे कटेगा तो भैया वो तो सब कटेगा ही इससे, है कि नहीं? आप समझ रहे हैं ना? ये मार दिए तो इससे क्या हो जाएगा? इसके अंदर सात भी है, ग्यारह भी है और तेरह भी है। तो जब इस, इसको लगाने से क्या हो गया कि इससे भी कटेगा, इससे भी कटेगा, इससे कटेगा, क्योंकि ये सब के मिलाकर ये बनता है। जब इससे कटेगा तो सबसे कटेगा, समझ रहे हैं ना? इसका सही उत्तर होना चाहिए ऑल ऑफ़ these, लेकिन ऑल ऑफ़ these दिया नहीं है। तो भाई दिया नहीं तो कुछ ना कुछ हमसे जानना चाहता है वो एग्जामिनर हमसे कुछ जानना चाहता है कि आप इस नंबर में जानते हो इसमें कौन कौन छिपा है, है ना? तो समझ में आए कौन कौन छिपा है? सात ग्यारह तेरह। तो इससे इसका आंसर क्या मारेंगे? एक हजार एक। इसको लगाने से सारे नंबर सेटिस्फाइड हो जाते हैं। समझ में आ रहा है ना? तो इसका आंसर क्या होगा? एक हजार। जैसे मान लीजिए कि आप कहीं किसी को कहीं गए, किसी गाँव में शादी का कार्ड देने गए, शादी का कार्ड, ठीक है, एक ही कार्ड लेके आए थे आप। कितने कार्ड लेके आए थे? अब किसी का हो, तुम्हारा ही मान लो, है ना? लड़का खुश हो गया, देखो, ठीक है। तो मान लीजिए आपका ही शादी है और आप कार्ड बांटने चल रहे वालो, ठीक है, हाँ जरूर जरूर, पर नौकरी तो मिल जाए। यहाँ देखिए ध्यान से, अब आराम से सुन लीजिए। शादी का एक कार्ड है आपके पास, ठीक है। आपको कहा गया था कि उस गाँव में हमारे एक रिलेटिव रहते हैं, उनको जाकर कार्ड दे दो। तो एक कार्ड लेके आप गए वहाँ, वहाँ गए तो मालूम चला कि इनके घर में जो है सेपरेशन, बट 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 बंटवारा हो गया, सब आपस में बट गए हैं लोग। दादाजी उनके अलग रहते हैं, पिताजी अलग रहते हैं और खुद अपना अलग रहता है। तीन पार्ट में घर बट गया। अब वहाँ गए तो मालूम चला सबके दरवाजे बंद है, उसको उधर खुला, उसका उधर खुल गया दरवाजा, अलग अलग गेट हो गए सबके।
अब वो मतलब गया घर, पूछा कि भाई शादी कार्ड देना है, तो बोला किसके यहाँ देने आए हो? <laughs> तीन लोग है ना, तीन लोग है, तो उसे क्या मालूम कि सब तीन लोग हो गए हैं, वो तो एक ही आदमी जानता था। अब वो क्या करें भैया, अब एक ही कार्ड है, अब कार्ड लाने जाएँगे तो समय लगेगा, तो अब क्या करें, तो किसका नाम से लिखे कि सबका हो जाए? सही उत्तर। तो उस कार्ड के ऊपर दादाजी का नाम लिख के सब परिवार लिख दिया। नहीं समझे? तो दादाजी के नाम लिख के सब परिवार हो गया, तो उनका दादाजी का भी हो गया, पिताजी का भी हो गया, उसका भी हो गया, इकट्ठे सबका निमंत्रण, क्योंकि और कोई उपाय नहीं था। वही यहाँ पर हुआ कि यहाँ पर क्या है, सात है, ग्यारह है, तेरह है, ठीक। तो इस सभी नंबर्स को मिलाकर ये बना है। यदि इसमें हम टिक लगा देते हैं तो सबका कंडीशन सेटिस्फाइड होता है, यस और नो। तो इसीलिए इसका आंसर एक हजार एक मारेंगे। समझ में आया? कोई दिक्कत तकलीफ? वाह। अब मान लिया जाए, सपोज इसमें एक और ऑप्शन था, ई ऑप्शन होता, ऑल ऑफ these, तब क्या मारते हैं आप? यदि पाँच ऑप्शन हो, बैंकिंग से पाँच ऑप्शन होते हैं, तो यदि ऑल ऑफ these दिया है तो आप क्या मारिएगा? क्या मारेंगे जी? यस, ऑल ऑफ these मारेंगे। क्यों? क्योंकि ये भी तो अपने आप में एक सेपरेट नंबर, ठीक है, ये सबको मिलाकर ये बना है, लेकिन ये भी तो अपने आप में आजाद नंबर है। हमारे पास मज-, उसमें चार नंबर में से एक चूज करना था, मजबूरी था, जिसके कारण से मैंने जो सबसे ज्यादा लॉजिकली स्ट्रांग था उसको मारा, ठीक है ना। लेकिन जब मेरे पास ऑप्शन है कि ये भी, ये भी, ये भी, ये सब शादी कार्ड देने गए, बैग में कई कार्ड रखे हुए हैं, मान लो बिना ने-, नाम लिखा हुआ, तो आप वहाँ गए तो मालूम चला कि सब अलग अलग है, तो बोले ठीक कोई बात नहीं, दादाजी का ले लो, ये आप पापा को दे दो, तुम अपने रख लो, है कि नहीं। तो जब कार्ड है तो सबको अलग अलग दे देंगे, हाँ या ना। तो इस ए, चुप रहो। तो कहने का मतलब यह है कि जब मेरा ऑप्शन ऑल ऑफ these है तो हम क्या मारेंगे, तो ऑल ऑफ these मारेंगे। क्यों? क्योंकि ये भी तो अपने आप में एक सेपरेट नंबर है, ये भी अपने आप में सेपरेट नंबर है। तो इसका रियल में सही उत्तर ऑल ऑफ these है। क्या है? वो तो मजबूरी था जिसके कारण से हमने एक हजार एक मारा, समझ में आया? लेकिन जब ऑल ऑफ these हो तो ऑल ऑफ these मारेंगे, समझ में आया? अच्छा, मान लो कि इसमें ऑल ऑफ these ना होकर नन ऑफ these हो, नन ऑफ this, इनमें से कोई नहीं। चुप रहिए एक मिनट। यदि इसमें पांचवा ऑप्शन नन ऑफ these हो, इनमें से कोई नहीं हो, तब, तब क्या मारेंगे? क्या मारेंगे जी? अरे कुछ मारिए, क्या आंसर है? ओके, कुछ लोग कह रहे हैं डी है, कुछ लोग कह रहे हैं ई है। तो सही बात है, इसका सही उत्तर नन ऑफ these मारेंगे। क्या मारेंगे आंसर? नन ऑफ these. पूछो क्यों? आपके मन में विचार आएगा ना क्यों, है ना, तो मैं सिखाता हूं क्यों। देखिए नन ऑफ these हम क्यों मारेंगे? देखो चार ऑप्शन हो तभी एक हजार एक मारना है। नन ऑफ these का मतलब क्या होता है? हम ट्रांसलेट करने के लिए नहीं कह रहे हैं आपको, इसका मीनिंग क्या होता है? नहीं, इसका मीनिंग ये होता है कि जो ऑप्शन दिख रहा है ये ऑप्शन नहीं है, इसका ऑप्शन कोई और है, और इसका ऑप्शन जो है वो यहां नहीं है, वो हम छिपा के रखे हैं, मेरे पास है। नन ऑफ this, रुक तो जाओ। जब आप आप क्वेश्चन आंसर करते हैं तो जिसका आंसर आता है नन ऑफ these, तो उसका आंसर देखते हैं ना, पीछे लिखा होता है, वो छिपा के रखता है ना, आंसर शीट देखते हैं तो हाँ इसका आंसर ये है, लिखा होता है ना। तो नन ऑफ these का मतलब यही होता है कि इसका आंसर कोई और है। तो बात सही है कि इसका जो सबसे ज्यादा स्ट्रांग आंसर है वो ऑल ऑफ these है। क्या है? तो भैया इसका सही उत्तर ऑल ऑफ these है, और जो ऑल ऑफ these में नहीं दिया है इसलिए हम क्या मारेंगे? नन ऑफ these मारेंगे। कभी कभी गलतियां हो जाती है भाई, सब कुछ जानने के बाद भी गलत कर देते हैं हम लोग एग्जाम में। जैसे क्या, क्या होता है, जैसे x square is equal to four, कोई नंबर है, कोई इंटीजर है, तो x is equal to root लगा दिया तो रूट प्लस माइनस से निकलता, तो एक्स का वैल्यू प्लस माइनस कितना आ गया, और ये इंटीजर प्लस माइनस हो सकता है। तो ऑप्शन दिया, पहला ऑप्शन दिया है दो, दूसरा ऑप्शन दिया है माइनस दो, तीसरा ऑप्शन दिया है चार, और चौथा ऑप्शन दिया नन ऑफ this. तो अब क्या मारेंगे आप बताइए, आप समझते हैं कि नहीं? बहुत लोग तो नन ऑफ this का मतलब ही नहीं समझते, मतलब मतलब ट्रांसलेट नहीं, मतलब फीलिंग होना चाहिए। अब इसमें क्या मारेंगे आंसर आप? इंटीजर है तो इसका आंसर प्लस माइनस टू होगा ना। आप प्लस टू भी नहीं मार सकते क्योंकि माइनस टू भी होता है, माइनस टू भी नहीं मार सकते हैं क्योंकि प्लस टू भी होता है, और चार तो ऐसे ही गायब था। इसका आंसर है फर्स्ट एंड सेकेंड बोथ, दोनों होगा। और ये दिया हुआ तो आप क्या मारेंगे?
या कंप्रोमाइज कर लेंगे, कोई एक मार लेते हैं, या दोनों गोला करेंगे, दो भी और माइनस दो, ऐसा करेंगे नहीं ना। ऑनलाइन तो उठाएगा ही नहीं, एक ही उठाएगा कोई ना कोई, है ना? ओके, तो कहने का मतलब यह है कि इसका सही उत्तर क्या है? नन ऑफ these. क्यों? क्यों इसका आंसर है प्लस माइनस टू, और जो नहीं दिया रहेगा तो आप आंसर क्या मारिएगा? समझ में आया? बहुत अच्छा देव सज्जनों, तो चलें आगे। तो ये लॉजिक बहुत खतरनाक है, ध्यान रखिएगा नन ऑफ these का, ठीक। तो सेवन का रूल में तो जानते ही है, लेकिन इन सबसे भी कटेगा। अभी चार ही नंबर दिया रहे तभी मारिएगा एक हजार एक, कोई उपाय नहीं है तब, ठीक है। और उपाय है तो इसका आंसर ऑल, ऑल ऑफ these है, और ऑल ऑफ these नहीं है तो आंसर मारेंगे नन ऑफ these. Yes और नो? कोई दिक्कत जी? नो। भाई लोग समझ में आया लॉजिक? बहुत खतरनाक लॉजिक है भाई साहब ये। क्या मारेंगे? ये चार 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 छह बार है तो इससे भी कटेगा, इससे भी कट रहा है, इससे भी कट रहा है, तो किससे कट रहा है? ऑल ऑफ this. तो ये आंसर हो गया। समझ में आया? दिमाग लगाया नारे बाबा ना खराब हो जाएगा। चले आगे और जल्दी छापो जी फटाफट। चले बोलो, इसमें क्वेश्चन है, मारा आंसर आठ आठ छह बार ऑल ऑफ, कोई नहीं छापो इसको, all of none of this है ना? ओ ऑल ऑफ this नहीं तो क्या मारेंगे? नन ऑफ this. समझ में आया? समझ में आ रहा है ना? इन ए भाई पगलाना मत, रुको, कंप्रोमाइज मत कर लेना कि एक कोई ये मार लेते हैं, नहीं ऐसा नहीं करिएगा, ठीक? ओके ना? नन ऑफ this मारिएगा। अब नहीं रुक सकते भाई साहब, इसका पीडीएफ मिल जाएगा ना, आप क्या टेंशन लेते हैं, घर में टिक लगाते रहना बैठ के, ठीक? आइए नेक्स्ट। ये समझ में आया सबको? अच्छा, कभी कभी ऐसा होता है मेरे भाई बंधु, ध्यान सुनिए जरा, जैसे लिख दिया एक्स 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 छह बार, कितना और लिख दिया? छह बार, या कहीं से ए कर देगा ए ए ए ए ए भाई साहब ए छह बार लिखेगा, कितने बार लिखेगा? छह बार। कोई भी नंबर छह बार लिखे तो बोले किससे कटेगा?
बोलो, हमको क्या मालूम किसे कटेगा। देखो, देखिए ध्यान सुनिए, कोई भी नंबर छह बार दोहराएगा तो आप तो जान ही गए थे क्यों किसे कटता है, तीन सात ग्यारह सैंतीस, है ना। लेकिन कभी कभी आंसर में एक ऐसा दिया रहेगा, यहाँ देखो कैसा दिया रहेगा। एक्चुअली वो क्वेश्चन इसमें नहीं आएगा, अगला टाइप में आएगा, लेकिन अभी से हम थोड़ा सा हिंट दे रहे हैं कि जैसे अगला में बना लें, ये वाला नहीं पूछेगा, अगला जो आएगा ना वो वाला पूछेगा। तो फिर भी हल्का सा ये नहीं पूछेगा, फिर भी बता देता हूं, ठीक है। यदि इसमें एक्स से भाग दें तो एक्स वन जा कट गया, फिर एक्स वन जा, तो कितने बार आ गया ये, तो छह बार एक्स रहेगा उससे भी ये कटेगा। नहीं समझे? छह बार एक्स रहेगा उससे भी एक्स से काटो ना, एक्स वन जा एक्स, एक्स वन जा, सब कट जाएगा ना, एक्स वन जा एक्स कट रहा है ना। तो ऐसे ऐसे वन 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 भी छह बार रहेगा तो भी कटेगा, समझ में आ रहा ना। लेकिन ये क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है ना, अगला हम बताएँगे वो आएगा। समझ में आ रहा है? हमने सिखाया तीन का, सात का, ग्यारह से कटेगा, सदस्य सैंतीस से कटेगा, जो भी कटेगा, तेरह से कटेगा, एक हजार एक से कटेगा, सिखाया। उसके अलावा भी ऑप्शन में ये हो सकता है one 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 वाला, ठीक है ना। तो हम लोग तैयार है ना? ओके, आइए दिखाता हूं। सेकेंड रूल है सेवन का, सेकेंड रूल है, ध्यान सुनिएगा, यदि एनी थ्री डिजिट्स, कोई भी तीन अंक रिपीट टू टाइम्स, तीन डिजिट दो बार रिपीट हो, जैसे ऐसे थ्री फोर कुछ भी दो लिख दो, तीन चार दो, कोई भी हो सकता है, कोई सीक्वेंस में नहीं है, कुछ भी, तीन चार दो लिख दिया, और अगला भी वही सेम सीक्वेंस, बोलिए थ्री फोर टू, मतलब तीन अंक है और रिपीट कितने बार हुआ? दो बार। तीन अंक है, रिपीट कितने बार हुआ? दो बार। समझ में आ रहा ना? तीन डिजिट है और रिपीट कितने बार हुआ? दो बार। कोई दिक्कत तो नहीं। थ्री डिजिट यदि टू टाइम्स रिपीट होता है, कितने बार रिपीट होता है? टू टाइम्स रिपीट होता है, ठीक है ना। तीन डिजिट है और दो बार रिपीट होता है तो संख्या सात से, ग्यारह से, तेरह से और एक हजार एक से कंप्लीटली डिविजिबल होगा, ठीक है ना। ध्यान सुनिएगा, जब कोई डिजिट, कौन भैया, जब कोई three digits repeat two times, तीन अंक हो और दो बार दोहराई जाए, है ना, कोई भी हो सकता है। देखो सिक्स एट नाइन, तो फर्दर सिक्स एट नाइन, अगला भी सिक्स एट नाइन हो। तो थ्री डिजिट है एंड रिपीट टू टाइम्स, दो बार रिपीट है, ठीक है ना। तीन डिजिट और रिपीट कितने बार है? दो बार। तीन और तीन छह हो गया ना, छह डिजिट का नंबर। तो वो भी संख्या जो है सात से कटेगा, ग्यारह से कटेगा, तेरह से कटेगा और एक हजार एक से कटेगा, सैंतीस से नहीं कटेगा, ध्यान रखिएगा, ठीक। तो इन सभी संख्याओं से ये डिविजिबल होगा। समझ में आ रहा है ना? कोई दिक्कत तकलीफ? अब हम नंबर देंगे, आप ध्यान रखिएगा, है ना। कोई भी नंबर हो सकता है, ठीक है ना। तीन डिजिट हो और दो बार रिपीट हो, तीन डिजिट हो और दो बार रिपीट हो। क्या आपको तकलीफ है? ठीक है, ओके ओके, ठीक है ठीक है, हल्ला नहीं, हल्ला नहीं। हाँ, जिसको जिसको काढ़ा पीना आ जाना, देखो। चलिए, ये समझ में आया। थ्री डिजिट कितने बार रिपीट हो? टू टाइम। थ्री डिजिट कितने बार रिपीट हो? टू टाइम्स, याद रहेगा। ओके, अब इसमें जो है ऐसा पूछ दिया, A B C, A B C ये पूछा एग्जाम में, ठीक है ना। A B C, A B C किससे कटता है? तो एक तो मैंने आपको सिखा दिया, क्या सिखा दिया? सात ग्यारह तेरह, है ना, और एक हजार एक, वो तो है ही, लेकिन वो ऑप्शन नहीं था ना, एबीसी भी ऑप्शन नहीं होगा। अब इसको एबीसी से भाग दो, किससे भाग दो? एबीसी से भाग दो, तो एक बार लगाओ तो एबीसी कट गया, फिर ऊपर से क्या, क्या उतारेंगे? ए, भाग न लगे जीरो, बी उतारेंगे, भाग न लगे जीरो, फिर सी उतारेंगे, एक बार में भाग लग गया। तो ऐसे करके एक हजार एक, ऐसे भी एक हजार एक ही आएगा। समझ में आ रहा है ना? तो देखो जरा, थर्ड वाला रूल होगा, वो शायद एग्जाम में आया है, ये तो याद होगा ही तुमको, है ना। एक हजार एक तो सबको याद ही रहेगा ऐसे भी, तीन सात ग्यारह और एक हजार एक। तो याद रखिएगा, कोई भी थ्री डिजिट कितने बार रिपीट हो, थ्री डिजिट कितने बार रिपीट हो, समझ में आया? कोई दिक्कत नहीं। तो इसके पीछे हो गया था ना क्वेश्चन, इसके पीछे क्वेश्चन था क्या? था ना, two four five, two four five. तो किससे कटेगा भाई साहब? किससे कटेगा भाई साहब? किससे कटेगा भाई साहब? क्या सबका आ गया? क्या आपको तकलीफ है? है तो बताइए।
ठीक है ना? सबका आ गया ना? किससे कटेगा बताइए? सात से ग्यारह से तेरह से एक हज़ार एक से कटता है ना? तीन digit two four five two four five तीन डिजिट दो बार, समझ में आया? चलिए वेरी वेरी गुड पहचान लीजिएगा ना जी। ये क्या है? Seven four nine seven four nine किससे कटेगा? Seven four nine seven four nine किससे कटेगा? ऑल ऑफ़ this okay ना? तो चले यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। कोई भी, ध्यान सुनिएगा, आराम आराम से, बिल्कुल बातें ना करेंगे। कोई भी टू डिजिट कौन सा? थर्ड रूल सेवन का थर्ड रूल मेरे भाई, ध्यान सुनिएगा, सेवन थर्ड रूल कोई भी दो डिजिट, कोई भी दो डिजिट तीन बार रिपीट हो, ध्यान सुनना, कोई भी दो डिजिट कितने बार रिपीट हो? तीन बार रिपीट हो। कितने बार हो? तीन बार। न, देखो देखो देखो, two five two five two five, देखो दो डिजिट है और रिपीट कितने बार किया? Two five two five two five, तीन बार किया ना। Any two digit repeat three times, कोई भी दो डिजिट हो और रिपीट कितने बार करे? थ्री टाइम्स करता हो, तीन बार दोहराई जाए तो वह संख्या थ्री से, सेवन से और थर्टीन से डिविजिबल होता है। ठीक है ना? बस तीन से, सात से और तेरह से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। याद रहेगा सबको? कोई दिक्कत तकलीफ तो नहीं? समझ में आ रहा है ना? कोई दिक्कत नहीं? क्या बना सकते हैं? कोई भी कुछ भी लिखा हो, कुछ भी, eight four eight four eight four two digit three times हो तो वो संख्या किससे कटता भैया? थ्री सेवन और थर्टीन से कंप्लीटली डिविजिबल होगा। किसी को दिक्कत तकलीफ? तो चलें आगे। अब इस पे जो क्वेश्चन आया था, मेन ये वाला पूछा था, देखो X Y X Y X Y, यही पूछा था एग्जाम में, एग्जैक्ट यही question. X Y X Y X Y किससे डिविजिबल है? नहीं, थ्री सेवन और थर्टीन छोड़ दीजिए, उसके अलावा ऑप्शन में था। तो इसमें एक्स वाई से भाग दिखाता हूं, देखो यहां देखो, यहां देखो, एक्स वाई से भाग दो, एक बार में एक्स वाई कट गया, हाँ या ना?
ऊपर से क्या उतारेंगे? भाग लगेगा तो ज़ीरो। फिर उतारिए वाई, ठीक है ना? कितना से लगेगा? एक बार में एक्स वाई से एक्स वाई कट गया, ठीक? फिर क्या उतारेंगे? एक्स। फिर क्या उतारेंगे? भाग लगा तो क्या लिख देंगे? फिर वाई उतारेंगे, कितना से लग गया? तो एक्स वाई कट गया तो आंसर हो गया रिमाइंडर ज़ीरो। तो किससे कटा? One zero one zero one से कटा, तो ये ऑप्शन में होगा दस हजार एक सौ एक। समझ में आया सबको? कोई दिक्कत तकलीफ एकदम होना भी नहीं चाहिए, ठीक है ना? समझ में आया? कोई दिक्कत भाई साहब? ठीक है, ये समझ में आया सबको ना? Two digit three times repeat हो और एक्स बाई एक्स बाई या ए बी ए बी के रूप में दे तो ये भी आंसर माना जाएगा, ठीक है ना? One zero one zero one याद रहेगा सबको? ठीक है, बहुत अच्छा बच्चों। Seven eight seven eight seven eight क्या हो गया? तीन सात तेरह किससे कटेगा? याद रहेगा सेवन एट सेवन एट दो डिजिट तीन बार रिपीट है, किससे कटेगा? पढ़ाई करिए भाई साहब, लिमिट में जरा। तो क्या मारेंगे? ऑल ऑफ this. क्या लिखेंगे? ऑल ऑफ this. कोई दिक्कत तो नहीं ना? Five three five three five three, all of this, कोई दिक्कत? ए two nine two nine two nine क्या मारेंगे? ऑल ऑफ this. एक मिनट एक मिनट, यहाँ तक कोई दिक्कत तकलीफ तो नहीं ना? एक रूल और है, देखिए जरा, एक लास्ट रूल, सेवन का थर्ड रूल। अब तो ये फोर्थ हो जाएगा, थर्ड तो हो गया था ना, फोर्थ रूल, ठीक है ना? तीन तो हो गया था ना। आइए फोर्थ रूल देखते हैं। फोर्थ रूल बकवास रूल है, उस पे क्वेश्चन आते भी नहीं है। जो अभी मैंने तीन रूल सिखाया ना, ये तीन रूल पर ही आएगा। चौथा एक बकवास रूल है, सुन लीजिए पहले। जैसे लिखा हुआ है सेवन टू वन, ये सेवन से कटता करता है, कटता है, लेकिन नंबर थोड़ा बड़ा दिया रहेगा। मैं एग्जांपल दे रहा हूं अभी समझाने के लिए, देखिए ध्यान से प्लीज। तो सेवन का रूल है कि जो इकाई अंक पे नंबर आए ना, उसका डबल माइनस करो। क्या करो? तो एक का डबल कितना होता है? दो।
कितना आ गया? सत्तर। अब देखो ये सात से कटता है तो बोलेंगे सात से कटेगा। जब तक वो छोटा ना हो जाए, जैसे मान लो और छोटा करना होता तो फिर इसका डबल फिर माइनस करते हैं तो ज़ीरो डबल ज़ीरो ही होता है। जब तक छोटा नंबर ना आ जाए तब तक उसका डबल माइनस करते जाओ, माइनस करते जाओ। जैसे मान लीजिए three five zero two one ऐसे नंबर लिख दिया, ठीक, कोई भी नंबर लिख देगा तो इसका डबल कितना हुआ? दो, दो माइनस करिए इसमें से, थ्री फाइव ज़ीरो ज़ीरो। अब इसका डबल माइनस कीजिए, ज़ीरो, ज़ीरो ही ना होगा। इसका डबल माइनस कीजिए ज़ीरो, तो लास्ट में कितना आ गया? पैंतीस। पैंतीस कटता है ना, सात से कटता है ना, तो ये संख्या सात से कटेगा। नहीं समझ में आई बातें? बकवास रूल है। रूल है क्या? जो इकाई अंक पे आया ना उसका डबल माइनस कर दो, जो आया ना उसका डबल माइनस, जो आया उसका डबल, जो आया उसका डबल। जैसे कुछ भी लिख दिया seven two one three five ऐसे लिख दिया मान लो, तो इसका पांच का डबल दस माइनस करो, कितना आ गया है? ये आ गया। फिर इसका डबल करो, फिर छह माइनस करो, सेवन वन फोर। फिर इसका डबल माइनस करो, चार का डबल करो, कितना आ गया? सिक्सटी, आठ तीन ग्यारह, नौ सत्य तिरसठ, सात से कट गया ना, ये कट रहा ना तो बोलेंगे कट जाएगा। और कम करना तो इसका डबल तो ज़ीरो ही हो जाएगा, है ना, कोई दिक्कत नहीं। छोटा जब तक आ जाए तब तक हम इसको करते रहते हैं। क्या नियम हुआ इसका? डबल करके माइनस, डबल करके माइनस, जब तक वो नंबर छोटा ना हो। लेकिन ये रूल का यूज बहुत ही कम होता है, ठीक है ना, आता भी नहीं इस पे कुछ क्वेश्चन, ठीक। तो क्या नियम है? जो इकाई अंक पे है उसका डबल करके उसको माइनस कर, उसको हटा दो, डबल माइनस कर दो, डबल माइनस कर दो, ऐसे करके तब तक करता रहो जब तक वो छोटा नंबर ना बन जाए। समझ में आया? तो देव सज्जनों, आज हम लोग सिर्फ सेवन का रूल पढ़ते हैं, एट का रूल हम लोग कल पढ़ेंगे। आज के इतने ही, ओके, बाय बाय।